दिवसो दर्म्यान अहीं वारमवार मेहू लो गाज्यों छे पन वर्षयों न थी ए नव वर्षयों एपने नी कृपा छे आजना पुर्णाहूती दीने नागरी विचार धारा नी एक विशिस्ट लक्षन इकता उपर वक्तव्य आपवा माटे आजुनागड नी धरती नी ए वक्तव्य आपियू अने बारमा वर्षथी विधिवत्त वक्तव्य आपनार तरीके जाहर मावी गे चला आठ वर्षथी वक्ता तरीके ने नी सफर मा यहमने सव्वासोती वधू एवोड अने सन्मान प्राप्त करया चे सिया ने नेशनल बालभोवन दिल्ली ट्रांसमेड या महारती एवोड और डॉटर आइकॉन ओफ गुजरात मुख्या चे राधा हाल अमदावाद नी सेंट जेवियर स्कोलेज मां बीए वित संस्कृत ना पांचमा सेमिस्टर मां चे एक एवानी जरूर ना थी के राधाय आगर ना चारे सेमिस्टर मां गोल्ड मेडल प्राप अंडर्ग्रेजुएट स्टुडेंट रिसर्च प्रोग्राम अंतर्गत राधाय रिसर्च कर्यू विशय हतों बगवत गीता अने नर्सी मेता रचित वैश्नव जन्नों तुलनात्मक अत्यहन आ संशोधन्ने पंसुवर्न चंदर प्राप्त थायो चे राधा फ्रेंच जा अने चे हमना जोजायल आफ्रिकन डेवलप्मेंट मीटिंग ना अलजेरियन नानमंत्री ना फ्रेंच इंटर्पिटर तरीके राधा मेता है सेवा पेली चे आवी एक बहु मुखी नागरी प्रतिभा आपनी समक्ष हास्य औने व्यंग्यनी वात लईने आवे चे कुमरी र हलो जैसियाराम सती, संत अने शूरानी धर्ती पर सती, संत अने शूराना सानिध्यमा योजायली आ कथाना आजना अंतिम दिव से नटवर, नरसीह अने नर्मद इटले के भगवान, भक्ती अने भाशा आ तत्वोनी आराधना करनारी एक विचारधाराना तत्वने उजागर करती आ कथामा नर्सिह नगर जुनागर्धनी दिक्री राधा महताना आप सर्वेने शत शत वंदन ब्रमहेई वेदं अम्रुतं, पुरस्तात ब्रमह, पश्चात ब्रमह, दक्षिनहच उत्तरेणच अदहच उर्ध्वं प्रसूतं, ब्रमहेई वेदं विश्वमिदं वरिष्ठं आगल पाचल उपर निचे दशे दिशामा व्याप्त आप ब्रमह वरिष्ठ तत्वा छे, आप परम ब्रमहनों स्वभाव आनन्द छे, आत्मानु स्वरूप आनन्द छे, अने आप परमार्थिक आनन्द नी व्यावहारिक अभिव्यक्ती, एटले रोज बरोज ना जीवन मा जोवा मलती, सेंस ओफ यूमर, आ नागरी विचारधाराना बे प्रबड वहन छे, सेंस ओफ यूमर अने सार्काजम, हास्य अने व्यांग, त्रोण वर्ष्णू एक बाढक, स्कूल मा पोताना इंटर्व्यू माटे हजी जाये छे, हजी शाडामा दाखल पण नाथी थे एना प्रिंसिपालेने सवालों करे छे, बेटा आंक्षू काम करे, जोवानू, दांत शू काम करे, चाववानू, मोडू शू काम करे, जमवानू, वेल, ओके, पग शू काम करे, पाटिये जूलवानू, आ बाढक नागर आजे मारे जे वाद करवी छे, ए रोजबरोजना जीवननी, सामान्या घटनाओं मापन, हास्यरसने जोना रा, रमूज वृत्ती थी, दरेक बाबतोंने हलवाश्थी लेना रा, आ नागरत्वनी एक बहु सुन्दर मजानू द्रश्य होए के माता, पिता, दादी बा, एमना संतानोंने लई अने जई राया होए, अने त्यारे नागरी समाज माँ एक सुन्दर मजानू काव्य कोईने स्फूरी आवे, ए आजे मारे दमने वाद करवी छे, आ बहु जूनू कदा जोड़क अने जोड़कनू कहीं कावू हतु, श्वेता टचू गदी, बचुडो बे बड़ी, परा शर्मिष्ठा, दुरुपद केशुबा, पुज्य शर्मिष्ठा बा, अने पुज्य दुरुपद भई, तथा केशुबा एटले के दादी मा, अने आ समगर परिवारने दर्शाव तु एक सुन्दर मजानी नानकडी पंक्तिनू जोड़कनू, आजे सहज रीते साहित्यक तत्व साथे हास्य रचवानी जे सामर्थ्यक्षमता छे, ये नागरत्वा छे, अने ज्यासुदी व्यंग अने कटाक्षनी वात छे, त्यासुदी साहित्यने लईने, रोजबरोज जीवंतना द्रश्टान तोने लईने थता व्यंग्य, तोज एनी अनुभूती थाए, जो कांतो ए व्यंग्य तमे करी शको, कांतो ए व्यंग्य ना तमे अनुभवी बनो, कांतो ए तमारा पर व्यंग्य थाए, त्यारेज एनी धार समझाए, अमारा कॉलिज ना संस्कृत विभाग अध्यक्षा प्रोफेसर डॉक्टर शुचिता बेन मेहता गणिवार कॉलेज बामें अकलाई जहिए ने इटले कंटाई ये मैडम आतो साव केवो छे यार आउचे तेवुचे बहु नंग जेवो मानस छे इटले मैडम मुख पर आचा स्मीच साथ एम के बेटा बह ये नागर वड़तव जा यारे रोज बरोज ना जीवण माा हता कटशनी धार एटली तेज हे द्यारेज ये नागरी व्यंग य Sind नागरी कटाक्ष महताजी ना ब्रह ग्नानन्नु निमित बनी शेक्ट हावी महणू मारे अने महताजी़ घर छोडीने चाले कधाज निमित ह आ नागरी व्यंग औने नागरी कटाक्ष मा रहेलू छे जयरे साहित्य तरफ जईये त्यारे आपनने एक अपूर्वदेई दिप्यमान तारक देखाए समग्र भारत ने जर्ने हास्यानु घेलू लगाड़ियू छे ए तारक महता जो कोई व्यक्ति खूणा मा वैसीने कादू पुस्तक माँचती होय और पुस्तक वहाचता है पेट पकडी ने oben हसती है आलोट ताहसती होय तो ये पुस्तकता तारक öğता ना टपुडा विश्चे होवानी संभावनाओ गणी वदारे चे वालना कात्रा उडाडतो टपूडो वारे वारे घरमा घुसी आवता जेठा लाल अने जरापन शिष्टने संस्कारी नो लागे इवा बीडी फुंकता चंपक लाल आ दरेक दरेक पात्रो आ जीवन आपने पेट भरी ने हस आववाना अने जी आरे हास्य तत्व निवात आवे त्यारे मारा थिया नाम न भुलाए श्री ज्योतिंद्र दवे श्री उमा शंकर जोशी कहे छे के अवे तो आपना माटे ज्योतिंद्र ए हास्य नो परियाए बनी गया छे मने हस्वूं आवे छे एम केवानी बदले एक बाजू पेट पकड़ी ने हसावे त्यारे श्री जोतिंद्र दवे तमारा चेरा पर मार्मिक हास्य अने व्यंग द्वारा स्मित नी लहरों लावी दे तदन बे भिन शैलियों द्वारा आप सर्जातु हास्य एक विचारधारा मां समायलू छे आव विचारधारा गरत्वा चे आज थी 170 वर्ष पहला प्रकाशित थेलू एक पुस्तक श्री रमणलाल निलकंठ सर्जित भद्रम भद्र एक सो सत्तर वर्षे पन आ नाम आपना रदैमा अमर स्थान पामेलू छे एनू कारण कदा चे छे के एमने जे भाशा शैली साथे जे भाशानी भव्य साथे एक जोड मान सिकता पर आकरा प्रहार करेला चे आकरा कटाक्ष करेला चे अने एपन हास्यनी शैली मा श्री रमण भाई निलकंठ नी कलम नी ताकाज तो जुओ तमे ए 25 आक्षर नो एक शब्द रचे शब्द कहीं का वो होई अश्वद वयाक्रुष्ट चतुष चक चार पईड़ा वाली काच गवाक्ष एटले के काच नी पारी ओ वाली अने सपाट ता छादन एटले के छापरुँ चापरा वाली बगी आ कारण चे के भद्रम भद्र आपना माटे मात्र एक नवल कथा के एक पात्र नथी एक भाशा शैली छे शाश्वत समय सुधी कोई व्यक्ती न समझायवी अगरी-अगरी भाशा मा कईक बोल शे त्यारे आपने एमाती हास्य निश्पन न करवा के ना पर कटाक्ष करवा एमाज कहिशू के तु भद्रम भद्र चे तु भद्रम भद्र चे वू बोले चे एक सो सत्तर वर्ष पहला रचायलू एक पुस्तक एक विचारधारा बने त्यारे एक गनाती एक विचारधारा बने आज सामर्थ्य जे माँ छे ए नागर हास्य अने कटाक्ष नुतत्व छे संस्कृत साहित्य आम तो कहे छे के वाक्यम रसात्मकम काव्यम जे पड़ रसाल वाक्यों होए ए दरेक काव्य छे ए दरेक साहित्य छे पड़ा साहित्य ना उत्तम मध्यम अने अदम एम त्रोन प्रकारों पाड़वामा काव्य प्रकाश के जे संस्कृत साहित्यनी मार्ग दर्शिका गणाए एमा आचार्या मम्मट लखे छे इदम उत्तमम तू अती शेई नी व्यंग्ये वाच्या द्वनिर्बुदेई ही कथी तहा प्रबुद्ध लोको एम कहे छे के जे काव्य अथ्वा जे रसात्मक वाक्य पोताना सीधे सीधा अर्थ करता व्यंग्यार्श मा कहींक चडिया तू निकली आवे ए उत्तमकाव्या छे उत्तमकाव्या उत्तम साहित्य कटाक्षमाई साहित्या नाम तो अनेक द्रश्टान तो मडशे पन किटलाक मारा गमता आजना सांप्रत सवैना कवी सौम्य जोशी एक अलगज द्रश्टी कोण थी काव्या लखे छे मेवाड ना राणा क्रश्न ने कह छे कान तुए ने कह छे मारा रुदिया पर ना शिला लेखना भूसा एला अक्षर एनी राह जुए छे कान तुए ने कह जे मारा रुदिया पर ना शिला लेखना भूसा एला अक्षर एनी राह जुए छे ने कालिंदीने काठे मारी माफकेली राधा नामे एक अजानी राधाना में एक अजानी माधव तारी राह जुए छे। क्रश्ण नें केवू केना माटे एनी राधा अजानी छे। आ कटाक्ष क्रश्ण ने पन लागी आवे। अन्य मारा एक बहुच गमता कवी श्री जवाहर बक्षी। एतो कटाक्ष पर पन कटाक्ष करता कहे छे। के हरण तरसे मार्यू आँ हाफी रयू छे। प्रथम एने पाणी पिवाडो ओ लोको तरत ए बिचाराने एतो न पूछो के केवो रोयो जान्जवानो अनुभव। आ दरेक एदरेक साहित्य कारो छे एना जीवन माजे हास्या अने व्यंगनी पढ़ो आवे छे ए मात्रा लेखन पुर्ती सिमित नथी रहती। हकीकत नो दाखलो छे हास्याना आवाजेक समराट विनोध भट पोताना पुस्तक मा दाखलो नोंदे छे। एक वखत सूरत मां एक साहित्य सम्मेलन योजायलू हवे ना मंडणना बे अलग-अलग मंत्री होए बे अलग-अलग महानु भावने प्रमुखपद शोभावा माटे आ मंत्रणां पी दिदलू। आब यह महानु भावो एटले श्री चंद्रवदन महता अने श्री जियोतिंद्र दवे। एक वाक्य फरी थी चंची बोल्या, बिजू वाक्य फरी थी जियोतिंद्र दवे बोल्या। आम एक एक वाक्य माथी बनने अर्दार दा वाक्य पर आवी गया। अर्दार दा वाक्य पर थी एक एक शब्द अने छिल्ले तो एक एक अक्षर पर आवी गया। अने आम करता करता वक्तव्य पाच्छु चालीस एक मिनिट चलावेलू आ रोज बरोज ना जीवन मावती समस्याओने पण हलवाश्थी लईशक्वानी क्षमता ए नागरत्व चे अने ज्यारे नागरत्व नी वातज जेना आधार पर रचाई चे ए नरसीह महता एने बाकात नराखी शकाई आपना जुनागड़नाज कवी डॉक्टर उर्विश वसावड़ाए जे नरसीह महताना समग्र पदोनों संकलन बाहर पाड़ियो एनू शिर्षक बहुत सुन्दर आप्यू छे शब्द वेद जेना शब्दे शब्दमा वेद समायालो छे ए नरसीह महताना आप दो आना थी पण आगर जहीने संस्कृत धातु विद एटलेके जानवू पर्थी रचालो शब्द वेद जानवा योग्य शब्द वेद जेनो शब्द शब्द जानवा योग्य छे ए महताची ना पदो आ पदो जेकिने जारे शब्द शब्द वाँची यंए त्यार समझाए के प्रेमरस पाने तु मोरना पिछदर अबु कहनार महता जी बहुँच मीठडा लागे छे पड़नी सामे आज नर्सी महता ज्यारे आकरा कटाक्ष अने व्यंग पर उत्री आवे त्यारा पड़ने बेव्यक्तियों सांबले एक अखा अने बीजा जगद गुरु शं अंकराचारिय आब अने नी समकक्ष आवेला अने कदाच एना थी आगल जईने सरण भाशा मा मुकेला आकरा चाब खाव माँचिया त्यारे समझाए के नागरी कटाक्ष ज्यारे आध्यात्मिकताना स्तर पर पहुँचे त्यारे नी ताकात शुह श्री महताजी लखे के अ सगल ने नवजाने निर्गुडने नवजानी शके अचेत भूल predictable आणे अज बिन-भाव आणना छे एना पर महताजी आकराकटाक्ष करे चेना पर महताजी चाब खा मारे चे याँ नागरी व्यंगर चैए आगल जये महताजी कहें चे दरेके दरेक मनुष्यमा पोता नी जातमा इश्वर ने जुए छे नर्सी महता एनू पांसु ताने छे अई या नर्सी महता श्री शंकराचारियना केवला द्वैत नी समकक्ष आवे छे आ केवला द्वैत एटले एक मात्र परम ब्रम्ह जनो स्वभाव आनन्द छे सामान्य जीवनमा व्यावहारिक जीवनमा सेंस ओफ यूमर रमुजवरुती एना थी आगल जयने साहित्यमा हास्यरस अने एना थी पन आगल जयने पारमार्थिक आनन्द अध्यात्मिक कक्षानों पार्मार्थिक आनन्द अकद आज एकज यात्रान त्रण तबक्काओ हशे अने माटेज आपथ पर आगण वदेला श्री शंकराचारिय लखे कि चिदानन्द रूपह शिवोहम शिवोहम चित्माना आनन्द स्वरूप कल्यान मैं हुँचू मारा मते आनन्द शब्दनों कोई विरोधी शब्द न थी बंदे मातरम राधाना अस्खलित प्रभामा वेता वक्त वियाय आपणने रस्तर बोड़ खर्याचे हुँ भिननती करूँ अब इन ध्वनी ने के ते मंच पर बदारे और पुझे बापू पासे थी आशिरवाद अने राम नामी प्राप्त करे राधा मेताने विननती के ते हो बापू नासिरवाद प्राप्त करे नव नव दिवस्थुदी चालेला आ नागरी दोर न समापन मा एक नानकड़ी वात बेन राधाये जोतिंद्र भाय ने उमाशंकर भाय न याग करया बापू ये नागर माति नागर सब्द उमाशंकर भाय नो कोट करयो एक समारंबनी अंदर मिनने मित्रो भेगा थाई गया और पहला वारो आवे उमाशंकर भाय नो आपने ख्याल चे कि जोतिंद्र भाय तो मारा करता साहुज बीजी बाजुना शरीर धराऊ दुबड़ा पातला पापड़ जटला पातला हता है ये उमाशंकर भाय कोई व्यं पने जनम्यान होता ए पेलनी वात एक मारी पासे छे ए जनम्वान आहता त्यारे नक्की राख्यू तू एना माता पीता है कि जो दिक्री आऊशे तो उमा नाम राखिशू और दिक्रो आऊशे तो शंकर राखिशू पछी उमा शंकर भाय आगया ये आस्पिट प्रत्य झाल